Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 but Truth always exposes darkness. तो कैसे सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है candle wax prediction on the sketch और आज का जो स्केच है वो है एक आउल। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पक्षी है ये। At least it attracts me a lot. Generally ये जो बर्ड है इसको जाना जाता है फॉर इट्स इंट्यूशन, ठीक है। डेफिनेटली रात के समय पे ये हमेशा ही जागते रहता है, इसलिए लोगों को बोला जाता है are you a night owl. <laughs> Okay, so generally क्या है, लक्ष्मी जी की भी प्रतीक है, लक्ष्मी जी की जो वाहन है, ठीक है, वो है आउल। सो कहीं ना कहीं पे सब तरह से शुभ होते हैं। और अगर वो कोई सुपर नेचुरल एनवायरनमेंट, मतलब जिस तरह से हम बोलते हैं भूत प्रेत पिशाच, ठीक है, इस सारी दुनिया से भी रिलेट करते हैं, ठीक है। सो आज का जो टॉपिक है वो है your person's feeling straight away from their soul, ठीक है, उनकी आत्मा आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो जनरली मैंने आपको बताया था एक रीडिंग में कि हमारे बॉडी किस चीज़ से बनते हैं, आ, वो हम बताएँगे आपको। Body means of course the entire part, ठीक है। सो चलो स्टार्ट करते हैं रीडिंग को, बाद में देखते हैं उस चीज़ को। सो, आप अपने पार्टनर के ऊपर फोकस करने की कोशिश कीजिए और तब जाके हम देखेंगे, ठीक है। सो कलेक्टिव है, timeless है for all zodiac signs and it is a general prediction. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, INSTAGRAM में फॉलो करें, INSTAGRAM का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। You can also subscribe my another channel. So let's get started. यहाँ पे हम देख लेते हैं, spirit guides please help me, please guide me, thank you universe, thank you spirits and thank you guides. हम देख लेते हैं कि आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या विचार है उनके। आपके पर्सन, मैं थोड़ा सा हिंट्स देना चाहूँगी उन लोगों के लिए जो अक्सर बोलते हैं कि मैम थोड़ा सा हिंट्स दे देना, ठीक है, कि ये रीडिंग हमारे है, ताकि क्योंकि ये उनका फीलिंग्स है तो हमें समझ में नहीं आएगा कि रियली होता है या नहीं। एनीवे anyway, आपको थोड़ा सा मैं बोल ही देती हूँ। सो, यहाँ पे मुझे दिख रहा है आपके पर्सन जो है थोड़ा सा मूंगफली खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और दूसरा चीज़ है कि आप भी मूंगफली खाना, पीनट्स या पीनट बटर वो बहुत ज़्यादा रेगुलरली डाइट में लेते हैं। दूसरा चीज़ है कि इनको बहुत ज़्यादा रोस्टेड खाना, मतलब इतना तला हुआ खाना नहीं खाना होता है, कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है इनको बारबेक्यू फूड, ठीक है, ग्रिल्ड फूड आइटम्स बहुत अच्छे लगते हैं। I don't know, maybe your choice और your partners choice, but मुझे दिख रहा है। Now coming to the coming to your person's feelings, मुझे दिख रहा है कभी कभी लगता है उनको कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा एटीट्यूड आ चुका है, पहले से बहुत ज़्यादा घमंड आ चुका है और पता नहीं कि उनको लगता है कि चाहे जो भी हो, ये आपके साथ कांटेक्ट में हो या नहीं हो। अगर कांटेक्ट में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर नहीं भी है तो वो कहीं से भी अगर आप इनको छोड़ के चले भी जाए, किसी भी हालत पे वो आपको ढूंढ लेंगे। ज़मीन आसमान एक कर देंगे, लेकिन आपको ढूंढ के रहेंगे। जिस तरह से एक रिसर्चर साइंटिस्ट जो होते हैं वो डिफरेंट प्रोडक्ट्स निकालते ही है, इन्वेंशन होता ही है। Okay, so I do find over there. दूसरा चीज़ है, ये इंसान जो है आ, हम्म देखो यहाँ पे देखो एक बर्ड की आ रहा है। So of course message is coming towards you, but ये मैसेज हो सकता है कि वो अचानक से आपके पास मैसेज करके रिएक्ट करे कि इतना दिन तो हो गया कि तो आपकी तरफ से तो कोई फ़ोन कॉल नहीं है, ना कोई टेक्स्ट है, सो क्या करना चाहते हो क्या, तो आपका क्या दिखावा ही है रिलेशनशिप। ठीक है, सो मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा ऐसा बोलने की तो ज़रूर कोशिश करेंगे, अगर ये आपसे बोलेंगे भी तो यही बोलेंगे कि सिर्फ आपका क्या दिखावा था, क्या सुपरफिशियल रिलेशनशिप था क्या, सिर्फ आपने ऊपर ऊपर से ही दिखाया और अंदर से मुझे तो प्यार नहीं किया। अगर प्यार किया होता तो आप मुझे कांटेक्ट करते या आप इस रिश्ते को आगे लेके जाने के लिए बोलते। तो इसका मतलब है आपकी ज़िंदगी में तो डेफिनेटली कोई है, तो आप इससे और चिढ़ जाओगे, ये तो मुझे पता है। यहाँ पे Aries and Scorpio can be important signs but I find. ठीक है, यहाँ पे केले का पेड़ किसी के घर में है, आसपास है केले का पेड़ बहुत ज़्यादा। ठीक है, आप इस तरह से अपने पैर रख के बैठे हो, थोड़ा सा बेंट होके। ओके, सो मुझे इस तरह से पता नहीं क्यों ऐसा महसूस हो रहा है कि आपके पर्सन जो है आ, आपके हाथ से अपना हाथ मिलाना चाहते हैं। Definitely they want to collaborate with you. I don't know why, मतलब आपके साथ वो कोऑर्डिनेशन करना चाहते हैं। ठीक है, और कुछ बोलना चाहते हैं, कुछ कन्फेस करना चाहते हैं। आपको हो सकता है लगता है कि इंसान बहुत ज़्यादा, जिस तरह से होता है ना कि नींबू पानी तो नहीं है बट नींबू का स्क्वाश ज़रूर है। So lemon squash and lemon is not the same, क्योंकि उसमें फ्लेवर होता है, उसमें प्रिजर्वेटिव होते हैं। सो कहीं ना कहीं पे आपके पर्सन आर्टिफिशियली बिहेव करते हैं और आपके पर्सन को भी लगता है कि आप आर्टिफिशियल हो, मतलब आप जेन्युइन नहीं हो। कभी कभार आप जेन्युइन नहीं हो और कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन को लगता है मे बी आप जेन्युइन हो, लेकिन आप अपना जेन्युइन फीलिंग्स इनको कभी शो नहीं करते।
Virgo can be very important. Virgo can be in your seventh house या इनके सेवेंथ हाउस में वर्गो हो सकते हैं। Okay, so I do find like that. दूसरा चीज़ है कि ये जो इंसान है, uh, ऐसा नहीं बोल सकते कि बहुत ज़्यादा भोले भाले इंसान है, no, they are quite calculative, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करके चलते हैं। इस तरह से मुझे दिख रहा है कि एक लड़की या लड़का जो भी है स्ट्रेच कर रही है या स्ट्रेच कर रहा है, अपना पैर इस तरह से रखे और उस तरह से रखे, जिस तरह से डांस पोज कर देते हैं लोग उसी तरह से मुझे दिख रहा है। तो आपके पर्सन जो है जब भी उनको फ्री टाइम मिलता है, ठीक है, जब भी, भी उनको वक्त मिल जाता है तो अपना फिटनेस वो तो ज़रूर मेंटेन करते हैं। एंड डेफिनेटली वो इतना ज़्यादा फिटनेस मेंटेन करते हैं कि कहीं ना कहीं पे उनको उतना ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना पड़ता जितना आप लेते हो, ठीक है। ये इंसान जो है कभी-कभार ये भी उनको डर लगा हुआ रहता है कि आप उनको अपनी ज़िंदगी में एक्सेप्ट करोगे या रिजेक्ट कर दोगे, as simple as that. So अगर आपने उनको रिजेक्ट कर दिया तो वो कहीं के भी नहीं रह जाएँगे। कुछ लोगों के लिए पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है आपकी मुलाकात या आपकी रिलेशनशिप इस तरह से शुरू हुआ था कि आपके पर्सन ने किसी को चैलेंज दिया था कि चल मैं इस लड़की को या इस लड़के को पटा के रखूंगा या रखूंगी। इस तरह का कुछ चैलेंजेस मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि शर्त, ठीक है, वो शर्त रखे थे कि अगर आपने आपको प्रपोज किया और अगर आपने हाँ बोल दिया तो वो शर्त जीत गए, बाद में आपके साथ कोई लेना देना नहीं इसका। लेकिन आपके साथ में कांटेक्ट में आते ही ये इंसान जैसे बदल ही गए, उनको प्यार की हवा ये लग गए, जैसे प्यार की भूख लग जाता है उसी तरह से। I don't know, I am quite excited while doing this reading. Maybe आपके पर्सन आप काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो इस वक्त, ठीक है, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट मुझे यहाँ पे दिख रहा है। आपके पर्सन आपके, आपको मिलने से बेकरार है, definitely they want to run after you, even they are chasing you, ठीक है, आपको वो बहुत ज़्यादा पीछा कर रहे हैं, आप कहीं पे भी जा रहे हो आपके बारे में ट्रैकिंग करना, लोकेशन फाइंड आउट करना, अपने फ्रेंड्स से, अपने दोस्त लोगों से आपके बारे में पूछना, कोई कॉमन फ्रेंड से पूछना, ये तो लगातार होता ही है। दूसरा है कि आप जितने भी इनसे भागने की कोशिश कर रहे हो वो उतना ही आपके ऊपर और अट्रैक्शन फील कर रहे हैं। And this is called a genuine soul connection, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ साइट और आउट ऑफ माइंड, जैसे बोला जाता है ना कि किसी दिन किसी को मिले फिर बाद में और नहीं मिले, फिर वो आप भूल गए, वो भी भूल गए, पर ये कोई out of sight out of mind कुछ नहीं है, जैसे नज़र से चला गया और भूल गया, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ये आपकी पहली मुलाकात भी था इस इंसान के साथ तो भी ये इंसान हजारों कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपको भूल नहीं पा रहे, because this story, this love story can not be forgotten, ठीक है, ये भूला नहीं जा सकता। I can find like never ending love story जो कभी भी खत्म नहीं होगा।
I don't know they are visualising वो ऐसा विजुअलाइज कर रहे हैं कि आप बहुत, अगर आप फीमेल है, आप बहुत लॉन्ग ड्रेस गाउन में हैं और आप उनके साथ मिल रहे हो, आपसे वो इंटीमेट हो रहे हैं, इस तरह के ख्यालात को विजुअलाइज कर रहे हैं। And definitely it's like that and उनके नाक थोड़ा सा गोल गोल है, होंठ थोड़ा सा पतला है, कुछ लोगों के लिए पॉइंटेड भी हो सकते हैं उनके फीचर्स बट मुझे दिख रहा है यहाँ पे फोर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ठीक है? फोर यहाँ पे प्रोमिनेंटली है four thirty one thirteen okay and twenty second can be important numbers maybe birthdays आपके या अप्रैल का मंथ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। चार दिन के बाद, चार हफ़्ते के बाद भी और चार महीने के बाद भी कुछ इंपॉर्टेंट खास हो सकता है। ठीक है so I feel four is very important four is also stability stability चार पिलर ठीक है, चार दीवार, चार एक गाड़ी गाड़ी का अगर चार पहिया हो व्हील हो ऑफ़ कोर्स वो रन करेगा बेस्ट वे में बैलेंस रहेगा। कहने में मुझे इस तरह से दिख रहा है, वो इंसान आपकी ज़िंदगी में आएँगे और आपको, ठीक है चुरा के लेके जाएँगे, इस तरह से दिख रहा है। It's a love story that will never end and definitely should not end also ठीक है इलेवन इलेवन भी आप देख सकते हैं। पता नहीं उनको इस तरह से आपको पता नहीं क्यों लग रहा है कि आप एक स्ट्रॉबेरी की तरह हो, स्ट्रॉबेरी पैशन फ्रूट, सो आपको खाने की कोशिश कर रही है इंसान, ठीक है। So they are trying to eat you up. So basically I do find like ये इंसान जो भी है, ठीक है, आपके प्रति इतना पैशनेट हो रहा है, इतना एंथुसियास्टिक है, काफ़ी ज़्यादा आप चार्मिंग हो सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो सकते हैं, आपकी दिल जो है बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, ठीक है। And definitely they are really Fida, okay <laughs> for you. And कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन चाहते हैं कि आप थोड़ा सा एक्सपोजिंग ड्रेसेस भी पहने, ठीक है। And straight away from the mind, पता नहीं सोल से मैं बताने की कोशिश कर रही थी, पता नहीं माइंड एंड हार्ट का यहाँ पे चला भी आया है। सो, कहीं ना कहीं पे ये इंसान सोच रहे हैं कि मेरे पर्सन ऐसे ऐसे ड्रेस पहनेंगे तो कैसा होगा, थोड़ा सा रिवीलिंग ड्रेस पहनेंगे तो मुझे बहुत मज़ा आएगा, इस तरह से भी कुछ नटखट वाला चीज़ भी मुझे दिख रहा है यहाँ पे। So they want to flirt also with you and वो ऐसा बोलना चाहता है कि मैं तो आपके बच्चे की तरह हूँ तो मुझे माफ़ कर दो, आ, आप तो मुझे माफ़ी कर सकते हो, आपका दिल बहुत बड़ा है। सो हर्ट भी करेंगे और माफ़ी भी मांगेंगे, अपोलोजाइज भी करेंगे। एंड I do find कि इंसान जो है आपके साथ जब बात करेंगे next time, they will be very genuine about their feelings. उनके फीलिंग्स के ऊपर उनकी पूरी तरह से होल्ड होगा एंड वो ज़रूर ग्रेटिट्यूड अदा करना चाहेंगे इस यूनिवर्स का कि आप उनके साथ उनका मुलाकात हुआ है। देख लेते हैं और अब वो क्या फील करते हैं। I can find lot of पता नहीं आज इतना ज़्यादा ground nuts, peanuts, under the soil, under the soil अगर भी है कुछ मुझे दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है रूट चक्र। रूट चक्र मतलब बेस चक्र, that is मूलाधारा चक्र, मतलब four, again four, that is a stability. So कहीं ना कहीं पे मुझे दिख रहा है ये इंसान और कुछ नहीं चाहते, ये इंसान चाहते हैं कि सब जो टेम्प्रेरी रिलेशनशिप होता है वो बहुत बेकार होता है, ठीक है, वो सब में मज़ा नहीं है। एंड डेफिनेटली जब उन्होंने अपना माइंड बना ही लिया है तो वो नहीं चाहते कि आप उनके साथ ऐसा कोई रिलेशनशिप रखो कि जो टेम्पररी हो, ठीक है, जो शॉर्ट टाइम के लिए हो, जो कुछ दिन के बाद वो उसका कोई मायने ही नहीं है। So they don't want one night stand with you, ये तो बिल्कुल नहीं चाहते। अगर पहले चाहते होंगे बट अभी नहीं चाहते, मुझे नहीं दिख रहा है एटलीस्ट। अगर दिख रहा होता तो मैं आपको ज़रूर बता देती। I don't find it. T is very important, T U V. पता नहीं आपके पर्सन इस तरह से कुछ, अ, पोज देते हैं या कुछ ऐसा स्ट्रक, मतलब इस तरह का कुछ इंडिकेशन करते होंगे। Something they do like this और do like that. Okay, so I do find, uh, a heavy energy की, um, नहीं पता उनको इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होगा। Okay, there is a telephone, old वाला टेलीफोन मुझे दिख रहा है। So they are going, going to give a call, of course call back करेंगे। एंड अगर उन्होंने देखा कि आप मिस कॉल दे रहे हैं या आप कॉल कर रहे हैं, वो वापस आपको कॉल ज़रूर करेंगे। अगर आप इनिशिएटिव लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, देयर इज़ नो इशू। अगर आपको लगता है कि मैंने ऑलरेडी ले लिया है, it's gone above the limit और मैं नहीं ले सकती या नहीं ले सकता, तो ये आपके ऊपर है। हम्म, let them take the decision. But उनको इनसिक्योरिटी इश्यूज है, ठीक है, वो, आ, भरोसा तो करते हैं आपके ऊपर, लेकिन कभी-कभी उनको लगता है maybe you have some option, इसलिए आपको और कुछ पड़ा नहीं है। लेकिन हो सकता है कुछ लोग मैं सही में आपके पास ऑप्शन है और कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आप उनको और भाव नहीं देते हो और वैल्यू देना नहीं चाहते हैं। मुझे दिख रहा है ये अपने, अ, जो फ्रेंड्स है, फैमिली है, इनके साथ जो है ना बहुत ज़्यादा गॉसिप करते हैं। बहुत सारे लोग इनके आसपास हैं, ठीक है, जो इनको मदद भी करते हैं, ठीक है, कुछ अलग-अलग नंबर्स से, ठीक है, फेक आईडीज़ बना के ये फिर आपको आपके साथ बात करते हैं indirectly. So I found the overall energy is very good, ठीक है। सोफा सेट पता नहीं क्यों देख, दिख रहा है, maybe you are sitting on the sofa set and watching, ठीक है। अभी हम देख लेते हैं आपके लिए Guidance क्या आ रहा है, and then we will end the reading.
सो यूनिवर्स प्लीज़ बताइए कि मेरे व्यूअर्स के लिए आ, क्या है। प्लीज़ बताइए यूनिवर्स मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है? क्या Guidance है क्या एडवाइस है मेरे व्यूअर्स के लिए प्लीज़ बताइए यूनिवर्स। ओके ग्राउंडेड देखा वो फोर यहाँ पे आया था यही यहीं पे आया। सो, आपको यूनिवर्स ये बोला जा रहा है बोल रहे हैं ऑफ कोर्स कि ऑफ को ये इंसान चाहे आपकी ज़िंदगी का हिस्सा हो या ना हो आपको हमेशा ही ना अपने जीवन को खुशी के साथ एक डिग्निटी के साथ एक सोल का हमेशा डिग्निटी होता है एंड करेज के साथ ठीक है किसी को भी डरने का ज़रूरत नहीं है उसके साथ जीना चाहिए ठीक है। So reframe this is happening for me and not to me. वो मेरे अगर आपको बोला आपको ऐसा लगता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों होता है तो वो आपके साथ ऐसा नहीं होता है वो आपके लिए होता है। गिफ्ट पार्सल्स ठीक है डेफिनेटली कुछ मैसेजेस गिफ्ट बॉक्सेस अनबॉक्सिंग आपके ज़िंदगी में रीफ्रेम होना मतलब रीस्ट्रक्चर रिकन्सिलिएशन ठीक है ये सब चीज़ आपके ज़िंदगी में आना बाकी है ठीक है। एंड थर्ड फ्रीडम आपको कोई ऐसा रेस्ट्रिक्टेड एनवायरनमेंट से आज़ादी ज़रूर मिलेगा कोई आपको होल्ड करके नहीं रख सकते ऐसा नहीं कर सकता ठीक है। I no longer want this fiery ring of resentment to block the good release me from its bonds. मुझे इस तरह का जीवन नहीं चाहिए जहाँ पे सिर्फ नाखुश होके रहे लोग। मुझे ऐसी ज़िंदगी चाहिए जहाँ पे मुझे आज़ादी मिले अपना काम को सही तरह से करने का ठीक है। प्यार आज़ादी देता है, प्यार आज़ादी को छीनता नहीं है। अगर प्यार आज़ादी को छीन लेता है तो वो प्यार नहीं है, वो एक हवस है ठीक है। ना मैं आपको जो बोलने वाली हूँ आप ध्यान से सुने। हमारे बॉडी से तीन पार्ट्स होते हैं। एक तो एस्ट्रल बॉडी जो हमारा जैसे परछाई होता है वो इस तरह से होता है, वो बॉडी के ऊपर ही रहते हैं, चाहे हम जीवित हैं चाहे हम मर चुके, हमारे ऊपर ही रहते हैं। दिखता है हमारे जैसा लेकिन कोई लंग्स कोई हार्ट कोई ऑर्गन कोई टिश्यू कोई मसल ऐसा सब नहीं रहता। शेप पूरी तरह से हम जैसे दिखते हैं वैसे ही है। दूसरा है हमारा फिजिकल बॉडी, उसके अंदर है सोल ठीक है, the causal कहीं ना कहीं पे जिस चीज़ से ठीक है जिस आत्मा जो बोलेंगे हम ठीक है the soul ठीक है वो वो जो बीज ठीक है जिससे हम बने हैं ठीक है वो एकदम पिछले जन्मों का बहुत कुछ चीज़ कैरी करते हैं and that is called the causal body. So डेफिनेटली एस्ट्रल बॉडी जब हम मर जाते हैं फ़िज़िकल बॉडी का डेथ हो जाता है, लेकिन एस्ट्रल बॉडी का और causal that is the soul का कभी भी डेथ नहीं होता। एस्ट्रल बॉडी क्या है? जब हम सपनों में रहते हैं, ऐसा हमें लगता है कि हम अपने बिस्तर पे नहीं हैं, हम किसी और के साथ बात कर रहे हैं, घूम रहे हैं that is our astral body ठीक है, जो हमें लगता है हमारे रूह है, ऐसा नहीं है that is our astral body रूह के जैसा ही ये पूरी तरह से similar but there is no muscle there is no leg means there is no blood कुछ भी नहीं। ठीक है, फिर हमारा फ़िज़िकल हो गया, फिर अंदर है कॉजल जिस चीज़ के लिए पिछले जन्मों का सारे इम्प्रेशन ठीक है, इस जन्म में भी होगा, ठीक है, और इस जन्म का भी दूसरे जन्म में जाके होगा। हम्म और एक चीज़ है कि जैसे दिखता है कि लोग ऐसा बोलते हैं कि सोल टेक्स री इनकारनेशन मतलब पुनर्जन्म होता है अराउंड 500 साल 600 साल तो आप बोलेगा अरे बाप रे, इतना साल बाद होता है तो हमें सोचना ही नहीं है उतना। फिर तो मज़ा आए, लेकिन स्पेस में या बोला जाता है यूनिवर्स में, ठीक है, ऐसा माना है कि 500 साल वैसे 500 साल नहीं है, उनके लिए वो 50 दिन है, बट हमारे लिए यहाँ पे 500 साल है। So there is a very you can say unique ठीक है thing that goes on between the soul and the birth of the body. किसी को लग सकता है कि 500 साल है, बट एक्चुअली 500 इयर्स नहीं है वो, वो 50 डेज भी हो सकता है, ठीक है, इस तरह से होता है। So this is all about, जैसा बोला जाता है कि श्राद्ध जो होते हैं वो एक साल के बाद किया जाता है, ठीक है, 365 डेज के बाद किया जाता है, ठीक है, जब कोई बुजुर्ग इंसान या कोई भी इंसान का लास्ट ब्रेथ हो गया, फिर उनके बाद जो भी नियम होगा वो तो होगा, उसके बाद एक साल के बाद उनका डेथ जो बोला जाता है, डेथ एनिवर्सरी पालन किया जाता है, ठीक है। आ, फिर क्या होगा, वो एक साल क्यों पालन करते हैं? ऐसा माना जाता है कि हमारे लिए यहाँ पे एक साल है, पर वहाँ पे ना बहुत ही कम दिन, मैं एग्जैक्ट डेज मैं बोल दूँगी कि कितना दिन। I do think so it is around one day और समथिंग लाइक that, पर यहाँ पे वन ईयर है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। तो आप कैलकुलेशन करके मैं एग्जैक्ट डेज बता दूँगी कि यहाँ पे वन ईयर है, बट वहाँ पे कितना है। आपको लग सकता है कि एक साल के बाद आप कर रहे हो, लेकिन आत्मा को जो मिल जाता है पिंड दान या जो भी हो, वो एक साल में नहीं है, जल्द से जल्दी मिल जाता है। और जो खाना हम लोग ऑफर करते हैं सोल को आफ्टर दे डाई, ठीक है, जो हम ऑफर करते हैं वही से उनका पहले, क्योंकि वो नेक्स्ट लेवल तक क्रॉस नहीं कर सकते, इसलिए उनका खाना वहीं से आता है। They take the ऐसे लगता है कि कोई खाना नहीं खाया बट खाते हैं वो। मनी, मन का दुनिया है वो, ठीक है। वहाँ पे जो है दुनिया जो है पूरी तरह से इट्स इंडिपेंडेंट, तो उसके गहराई में जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तब जाके हमें समझ में आता है। So this is all about today's reading. I hope मैंने अच्छा से आपको समझाया, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दिया है। So please like, share, subscribe and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys.